दोस्तो क्यूब या कौन देखे मत समझना कि आज इस पर फिट से टेस्ट पर वीडियो ले आएँ नहीं आज आपके लिए प्रेक्टिकल इंटर्वियो कोशन रहेंगे और मस्ट आपको देखना बनता है आप साइट पर जाओगे ये काम आएंगे आप किसी इंटर्वियो में जाओगे आपको काम आएंगे और ये आपको काम आते रहेंगे तो complete वीडियो देखो आपको काफी इंटर्वियो कोशन में बताने वाला हूँ कर लो और bell icons को जुरू दवा लो तो start करते हैं जो सबसे पहला question है हमारा what do you understand by M25 concrete जो concrete के grade होते हैं M10 की बात करूं 15, 20, 25 वो कहां से आते हैं मतलो क्या है अगर आपको कोई interviewer question पूछ लेगी M25 concrete क्या चीज है तो आपको उसको tackle कैसे करना है देखो जो IS code 456 2000 कहता है M जो refer करता है वो करता है mix और जो 25 है वो है उसकी characteristic compressive strength मतला हम बात करें अगर M10 ने होगा M mix होगा और 10 क्या होगा उसकी compressive strength होगी ठीक है यह clear होता है क्या है अगर मैं ऐसे आपको practically बताऊं इसके cube test होते है मतलो 1500 by 1500, 1500 mm के cube होते हैं उनको test किया है एप्रॉक्स कोई 100 cube बनाए जाते है उस ratio के अगर 25 के अगर हम बात करें तो 1 ratio, 1 ratio 2 और उसमें water ratio मिलाई जाती है 0.42, 0.6 मिलाई जाती है उसमें वो test किया जाते है 100 cube होते है और उसमें से उनकी average value निकाली जाती है तो जो test के बाद उसकी strength आनी चाहिए वो कितने आनी चाहिए 25 newton per square meter के हिसाप से उसकी strength आएगी जो ASTM code है वो क्या बोलता है जो अगर side पे आप concrete यूज कर रहे हो तो क्या temperature होना चाहिए कि हम उसे use कर सकते है तो 32 degree से celsius जो temperature है वो acceptable है अगर इससे जादा temperature होता है concrete का तो उसमें क्या होगा cracks create होएंगे उसके durability कम हो जाएगी मतलब एक अच्छा अगर हम fresh concrete जिसको बोलेंगे उसका अगर हम temperature चेक करते हैं वो होना चाहिए 32 degree celsius what is the process of covering of concrete place known exposed top of external walls जो आपकी चार दोवारी होती है external walls होती है उनको covering देना जरूरी है अगर covering नहीं दिया दिरे दिरे brick भी कमजोर हो जाएगी या concrete हो कमजोर हो जाएगा तो उस पे क्या करते हैं हम एक layer डालते हैं पूरी coping करते हैं वो चार इंच से छे इंच की हो सकती है उसमें क्या होता सिर्फ simple concrete की एक layer मतलब band जिसे हम बोलते हैं वो बना देते हैं कि जब भी बारिश बूरिश पड़े तो आपकी brick या plaster खराब नहीं हो एक cover मिल जाए पूर retaining wall बनाई होती है मिटी को रोकने के लिए होती है जहां कहीं जो बड़े बड़े पहाड होती है उनको रोकने के लिए हम काफी process करते हैं उसमें से एक retaining wall भी है मतलब एक लगा लो आप मिटी है उसको हाथ से आप दबा रहे हो तो एक retain कर रहे हो उसको मतलब पकड़ के रख तो वह रेटेनिंग वाल होगी वाल से आप समझे रहे हो एक दिवार जो रेटेन किसको गर रही है सॉइल को जहां जो भी मिटीरियल पीछे है उसको हम रेटेनिंग वाल बोलते हैं तो मिनिमम क्यूरिंग प्रिड कितना होना चाहिए तो हम बात करें इस कोड 456-2000 क्या कहता है अगर और्डिनारी पोर्टलैंड सीमेट है मतलब जो ऐसे बेसिक कम से कम उसको साथ दिन आपको क्यूरिंग करनी है और मैकसिम साथ अगर उसमें मिनरल्स और एड्मिक्चर पड़ जिसमें हाड वैदर हो गया या ड्राइव एड्मिक्चर बगएर भी पड़े तो चोदा दिन मिनिमम उसको क्यूरिंग करनी है क्यूरिंग क्यूरिंग करते क्यूं है कि हमारा जो सीमेंट होता है उसको पानी चाहिए होता है अपना हाइड्रेशन प्रोसेस करने के लिए उ इस परसपर से हम curing करते हैं और minimum 7 दिन और maximum 14 दिन हम curing करेंगे अगर concrete को तो वो अच्छी strength और durable हो जाएगा अगला question है जो हम seed analysis करते हैं aggregate का grade check grading करते हैं कि proper shape में है proper grade का aggregate है तो उस में हम seed analysis करते हैं ESTM C136 क्या कहता है minimum weight कितना बचना चाहिए जो fine aggregate होता है उसका minimum weight कितना बचना चाहिए 300 gram minimum weight उसका बचना चाहिए अगला question क्या है how many or should be CBR sample to be soaked जो हम CBR test करते हैं California bearing ratio test उसमें जो sample लेते हैं उसको कितने गंटे आपको soak पानी में डुबा के रखना होता है वो है 96 और CBR test किया है मेरे को काफी comments भी आता है सर इस पर एक video नहीं हो तो मैं जल्द practical video जुरूर लाऊंगा लेकिन आपको basic बता दूँ कि एक penetration test होता है जिसमें क्या होता है जो road की subgrade होता है उसकी strength चेक की जाती है तो उसी पसाब से फिर उसकी width, depth कितनी है road की यह सब चीजें CVR value से चेक करते हैं basic अगर आपको किसी को समझाना हो CVR क्या है, California bearing ratio test क्या है तो हम जो subgrade होता है उसको penetrate करते हैं हम एक angle तो उससे हम उसकी strength को check कर सकते हैं अगला question है what is the bearing capacity of soil जो soil उसकी bearing capacity क्या है bearing capacity क्या है जो आप उपर structure बना रहे हो जहाँ आपकी foundation आ रही है तो वो load जो होगा वो soil bear कर पाएगी कि नहीं वो उसकी bearing capacity होगी और इसकी values रहती है bearing capacity इस पर वी वीडियो से आप देख चक्यों जाके अगला question है what do you mean by honeycomb in concrete जो honeycomb होता है वो क्या है concrete में देखो होता क्या है जब हम segregate material मतलब ज़्यादा पानी डाल देते हैं concrete में जहाँ उसको proper से vibration बाइवरेट नहीं करते हैं जहाँ शट्रिंग proper से नहीं हो ज़्यादा mesh ज़्या सरीया structure में हो तो होता क्या है proper से concrete गुस नहीं बाता है और वहाँ क्या होता है whites रह जाते हैं pockets रह जाते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं honeycomb मतलब आपने देखा होगा के लेंग्वेज में गंजा बोलते हैं के लेंग्वेज में उसको honeycomb बोलते हैं तो वो चीज उसमें aggregate अलग दिखता है और बीच में उसके gaps दिखते हैं उसको humble तो उसको proper way से आपको finish करना पड़ता है आप उसको guinting से करें यहां अच्छे से motor fiber का paste बना के वो fill up करें वो आप पे है अगला question क्यां कहता है what are the skills required to become an architect अगर आपको architect बनना है अपनी field में कुछ लोग B.Tech करके civil engineer करके उसके बाद इसमें architect में जो courses रहते हैं वो courses करते हैं architect बनते हैं तो क्या चीज़े क्या skills आपके पास होनी चाहिए कि आप एक architect कहला हो अगर civil engineer हो तो जहां अगर architect की degree की है तो आप architect होगी अगर civil engineer हो तो क्या-क्या चीज़े हैं आपको आनी चाहिए तो आप architect कहला होगे एक तो देखो जो designing model होते हैं मतलब उनका concept आपको clear होने चाहिए यह design जो करते हैं हम चीज़ को basic knowledge जो आपको computer और जो architect के लेटिर software और रिवीट बगरा काफी software है और आपको यह जो computer का knowledge है थोड़ा बहुत basic engineering का पता है तो आप एक architect हो तो what is gunting क्या होती है इसमें क्या होता है एक process होता है यह कोई भी damage surface होता है concrete का अगर हम wall करें जहां हमारे tunnels होते हैं basically tunnels में यह ज़्यादा किया जाता है इसमें होता क्या है cement और sand का proportion मना जाता है कि मिच्चर मना जाता है एक ratio cement डाला जाता है और तीन ratio sand डाली जाती है और उसको क्या क्या जाता है एक pipe में मतलब जो machine होती है उससे उसका जो pressure होता है फैंकने का वो होता है 2-3 kg पर centimeter square के हिसाफ़ से वो इतना pressure उसका होता है उसमें इसको fill up किया जाता है जैसे short grid नहीं होता वैसे ये process किया जाता है लेकिन short grid में concrete होता है इसमें क्या होता है cement और sand का paste होता है और जहां damage surface होता है जहां cracks होते हैं यहां दब्बे होते हैं उन पे दूर से शूट किया जाता है और प्रॉपर से वो वूइड्स फिल अब हो जाता है पूरा एरिया वो हम इस प्रोसेस को गंटिंग बोलते हैं अगला जो question है पांच मों वो है अगर cracks को मेसनरी में कोई cracks आते हैं उसको fill up करने के लिए हम bitumen यूस करते हैं वो कौन सी होती है जिसको हम tar की तरह ही दिखती है plastic bitumen हम उसको बोलते हैं वो fill up कर देते हैं वो butter proof हो जाता है और उस area में पानी गुस्ता नहीं है अगला question क्या है अगर आपको field पे cement की quality चेक करनी है तो आप कैसे कर सकते हो देखो इस पे वीडियो से practical वीडियो बनाई है मैंने पूरे आपको दिखाया कैसे करते हैं अगर मैं ऐसे बता हूँ आपको तो क्या करना है अगर उसका देखो पहले चीज़ें क्या होती है उसकी physical properties देखने होती है उसके color बगर आई हो और अगर उसका gray color है मतलब lightish green shade होती है अगर वो है तो वो अच्छा cement है अगर हम उसको दो अंगली में ले वो soft सा लगे कोई उसमें रेत यहां कुछ finger में touch ना हो तो वो एक अच्छा cement है और दूसरी के अगर हम जो back को खोलके उसमें अ चीजें देखनी होती है और एक और हम एक pinch मतलब हाथ से दो उंगलियों में cement उटाके पानी में फैंके अगर वो थोड़ी देर तक float किया डूबने से पहले मतलब वो अच्छा है और lump free होना चाहिए मतलब उसमें कोई lumps बने नहीं होने चाहिए तुकडे कोई बने नहीं होन और portland poslana cement PPC, low heat portland cement, color portland cement, hydrophobic cement, rapid hardening cement, portland slag cement, sulfate resisting portland cement extra ये काफी type के cements होते हैं और इन पे में वीडियो बना चुका हूँ कौन सा आपको PPC कहां लगाने है आपको, आपकी दीबारों में लगाने है, प्लास्टर में लगाने है, foundation में कौन सा लगाने है ये सब mention हैं वीडि that is the difference between built-up and super built-up area, ये काफी important question है, built-up area क्या होता है, देखो, carpet area आपको पता चले के, carpet से ही समझ आ रहा है कि, दीबारों के अंदर, मतलब जहां जहां आपका फर्श आने वाला है, अंदर का rooms है, lobby है, kitchen है, पूझे रूम है, उनका जो carpet अंदर का area होगा, जहां जहां आपकी tiling होई है, प्लस, जो आपके walls, pillar और ducts है, उसको हम बोलते है, built-up area, मतलब, जो carpet area होगा, प्लस, उसमें 10% हम और add कर लें, जो walls होगे, pillars होगे, ducts होगे, तो वो होगया हमारा built-up area, थोड़ा समझ आया है, इसमें video डाल चुका हो, देखना अगर नहीं आरा समझ तो, super built-up area क layers होती है, lift होगे, gym होगे, club होगे, extra ये चीज़ें, उसमें add कर देंगे, तो हमारा super built-up area हो गया, इस पे एक दो वीडियो मैंने, मतलब, एक series बनाई थी, जिसमें rare आप बताया है, मैंने rare act क्या था, super built-up area क्या है, carpet area क्या है, building by last, आपने सुने ही होगे, जो आपको, हर एक civil engineer को पता होने चाहिए, उस पे मैंने एक playlist बनाई है, building by last, तो उसमें आप देखो, 6-7 वीडियो है, उसमें मैंने complete बताया के built-up, super built-up, carpet, ये sub area क्या होगे है, अगला question है, अठारम हमारा, what is water cement ratio, and how it related to the strength of concrete, मतलब, water cement ratio क्या है, और इसका क्या effect पढ़ता है, concrete की strength पे, water cement ratio क weight of the water to the weight of the cement, मतलब, cement के हिसाब से, हम water उसमें use करते है, इस पे वीडियो है, कि कितना water हम use करेंगे concrete में, कि उसकी strength और durability जादा रहेगी, देखो, 0.4 से 0.6 तक, हम water उसमें use करते है, और हम, देखा जाए, concrete में जितना कम water रहेगा, मतलब, उसकी requirement तो होगी, कि इतना होना ही होना चाहिए, अगर उतना ही डाला, तो उसकी strength और durability बलती है, अगर मतलब, जादा डाल दिया, जादा डालने से होता है, क्या है, लेवर लोग, side पे, या contractor डालते है, कि workable जादा होता है, मतलब, काम करना easy हो जाता है, जल्दी से फैंका, वाइबरेट भी करने के बढ़ा सकते है, अगला question है, बटी is hybrid foundation, hybrid foundation क्या होती है, इसमें क्या होता है, यह जो वुझ खलीफा आपने सुना ही होगा, दुबेई में जो है, उसमें भी hybrid foundation है, hybrid foundation कहां यूज की जाती है, जहां soil थोड़ी weak होती है, उसमें क्या करते हैं, पहले piles किये जाते है, पाइल ज उसके उपर foundation बगारा करके फिर structure खड़ा किया जाता है, मतलब दोनों का combination होता है, pile और mat का, तो उसे हम क्या बोलते है, hybrid foundation, इसमें chances क्या हो जाते हैं, आपके गर की दिवारों के cracks, settlement के cracks काफी ज़्यादा कम हो जाते हैं, आपको देखा ही है, आपने बुझ के लिफा कितना अगर उसमें थोड़ी भी settlement हुई, नीचे से उपर तक cracks, छोटा सा 1 mm का cracks उपर जाके 6 mm का हो जाएगा, इतना effect पढ़ सकता है, तो इसी लिए वहाँ hybrid foundation दी गई है, अगला question है, what are the steps involved in concreting process, हम concrete करते हैं, जो concrete करते हैं, साइट पे, उस process में क्या क्या होता है, देखो सबसे पहला होता है batching, जिसमें हम measure करते हैं, cement, core segregate, sand, water, concrete बनाने के लिए, उसकी batching की जाते हैं, सब weights के हिसाब से किया था, दो type के mix होते हैं, nominal mix, एक design mix, परसो वीडियो आई थी, इस पर आपने देखी होगी, उसमें मैंने बताया था, पहला batching हो गया, दूसरा process होता है, mixing, concrete को दो minute या तीन minute mix किया जाता है, जिस हिसाब से आपका batching plant है, RMC plant है, आदे MQ का है, एक MQ का डेड़ है, दो है, तो उस हिसाब से उसकी mixing किया जाती है, minimum 2 minute mixing उसकी की जाती है, फिर transportation होता है, जहां से आपको concrete लगने है, जिस location पर लगने है, जिस field पर लगने है, उदर से हम question पढ़ते हैं, but is flashing, flashing क्या हो गया, जैसे हमने उपर जो copying पढ़ा, वही एक चीज, वैसी एक चीज है, कोई भी मतलब extended portion है, building का, गर का, किसी चीज का भी, उसको seal कर दिया जाता है, उसको protect किया जाता है, उस joint को की पानी अंदर गुसे नहीं, तो उसको हम क्या बोलते है, अगर रूफ होते हैं, जो वाल्स होती है, पेरबिट बाल होती है, आपने उपर चिमनी देखे होगी, इंडिया में तो नहीं की जाती है, लेकिन काफी Hollywood movies देखे होगी, उसमें चिमनी होती है, और उसके उपर उनने, उसको डखा होता है, कि अंदर पानी नहीं जाए, तो फ्लेशिंग को क्या बोलते हैं, अगला कोशन है, ये अच्छा कोशन है, इसको कोशन किस के लेटरेव है, प्रेस्ट्रेसिंग करते हैं हम जो कॉंक्रीड में, प्रेस्ट्रेस कुंक्रीड होता है, उसमें इसको आपको मैं थोड़ा बेसी बता देता हू telling 중요, वे ये डाइग टेंडेंस डालते हैं, concrete में, जो structure होते हैं, आपने bridge के देखेंगे, उसमें हम tendence डालते हैं, तो उसमें जब हम उनको खींचते हैं, उनको pre-stress करते हैं पहले ही, तो उसमें lateral tensile stress होता है, stress increase होता है, तो उसको resist करने के लिए हम क्या करते हैं, bursting reinforcement provide करते हैं, मैंने कहा था आपको आई होग थोड़ा पता चल गया होगा कि आपको किसी को answer देना हो कि bursting reinforcement क्या है, तो simple क्या कहना है, कि वो जो lateral stress उसमें आता है, जब हम pre-stressing process करते हैं, तो उसको resist करने के लिए हम bursting reinforcement डालते हैं, इसमें मैं वीडियो जरूर लाँगा, बासूल हो, तो field की वीडियो लाँगा, नहीं तो diagram के साथ आपको समझाने की कोशिश करूँगा, अगला question है, what are the major problem in using pumping for concrete work, हम concrete work जब करते हैं, pump use करते हैं, तो उसमें हमसे सबसे ज़्याद दिक्कत क्या आती है, आप लोगों ने देखा हुआ, सबसे ज़्याद दिक्कत क्या होती है, segregation और bleeding की एक देखनी जाती ह reason क्या इसके पीछे, reason इसके पीछे ये है कि friction मतलब आ जाता है concrete और pump के pipe में, मतलब अच्छे से friction नहीं मनेगा क्योंकि concrete है, मतलब एक frictionless तो है नहीं है, उसमें aggregate है, sand है, cement है, water है, तो एक hard सा substance है, वो frictionless है, तो होता क्या है, जब हम उसमें डालते है, तो जो pressure लगता है, जो throat मारता है pump, तो उसमें segregation और उसकी bleeding की chances काफी जाता होता है, इसको हम decrease कैसे कर सकते हैं, हम हमेशे क्या करते हैं, जब भी हम pumping करते हैं, मतलब RMC में जो concrete की ratio होती है, ऐसे use करना या pump में, तो 10% हम बढ़ा देते हैं, जितना अगर हम proper grading वाला aggregate use करेंगे, और 10% cement बढ़ाएंग तो वो proper से concrete होगा, without bleeding और without segregation उपर जहां आपका work concrete चाहिए, वहाँ वो पहुंच पाएगा, अगला क्या question है, जो construction manager होता है, उसकी क्या क्या responsibilities होती है, साइट पर, तो उसकी responsibilities होती है, पहली responsibility क्या है, cost estimates, कोई भी चीज वो use करेगा, या लगने वाली, उसका cost estimates होने चाहिए, pre-purchase of selecting material, मतलब पहले ही quantity survey करके रखना है, क्या चीज़ें लगने वाली है, क्या आपकी site पे available है, वो pre-purchase होना चाहिए, selection of bidders for bidding phase, जब वो B.O.Q. work order भी जब बिड करते हैं, तो वो proper way से, मतलब पूरा अगर हम बात करें, junior engineer, assistant engineer, कोई भी work जो है civil engineer, उसका सब देख रेक किसने करनी है, जो आपका construction manager होगा, उसने, आप scheduling, monitoring, planning, सब चीज़ें उसके अंडर आती है, अगला question है, बटी share slump, share slump क्या हुआ, देखो, तीन type के slump आपने सुने, हम contest करते हैं, किसके लिए workability check करने के लिए concrete के, उसमें तीन type के slump आते हैं, एक होता है हमारा true, share और collapse slump, तीन type के slump देखे जाते हैं, share slump हो गया, मतलब वो inclined तूटेगा, मतलब जब क्या होता है, वो inclined तूटता है, उता क्या है, मतलब जो material use, concrete use किया जा रहा है, वो segregate और bleeding होता है, मतलब प्रोपर वे से उसमें पानी उसमें ज्यादा ही है, तब ही वो segregate हो रहा है, और bleeding भी वो share slump हो गया, collapse से सामने पदल गया है, पूरा तूट जाएगा, collapse हो जाएगा, और true slump हो गया, जो अच्छा workable concrete है, जिसमें proper से subgrading के साथ material डाला हुए, अगला question है, why is concrete weak intention, यह question पूछा है, जो 26 question है, मैंने पहले ही कहा था, आपको वीडियो काफी लंबी हो जाएगी, तो patience के साथ देखो, काफी चीज़े सीखने वाले हो, practical knowledge सीखने वाले हो, तो why is concrete weak intention, यह experience evil engineer से question पूछा जाता है, कि जो concrete होता है, वो tension में weak क्यों है, देखो, जो हमारा compression, concrete है, उसमें कोई भी binding material क्या है, उसमें cement है, अगर हम उसको compression में रखें, तो जब भी उपर से load मतलब उसको में खिचाब डालते हैं, तो उसमें binding material क्या है, सिर्फ cement, तो वो कितनी देर तक bear कर सेगा, और एक दूसरे से तो जाता है, तो इसलिए क्या होता है, concrete जो है, वो compression में काफी अच्छा है, जो column है, वो काफी अच्छा है, और beam में हम क्यों सिर्फ concrete पे नहीं रखत Flute form of concrete, मतलब एक liquid form का बनाते है concrete हम, जिसको कहां fill up करते हैं, voids होते हैं, जहां anchor डालते हैं, pre-stressing में जब हम tendons को बरते हैं, को grouting करके, तो वो चीज होगे, मतलब एक liquid form का concrete होगे, जहां हम दूसरा concrete नहीं डाल सकते हैं, वहां हम एक liquid form का concrete बनाके डालते हैं, अगले abilities recommended, slump for concrete, अगर slump for column, sorry, तो क्या slump रखना चाहिए, जैसे मैंने slump की बात की पहले, कितनी क्या क्या होता है, true share or collapse slump, तो उसकी value कितनी रखनी होती है, contest में slump की, 75 to 125 mm acceptable होता है, कॉलम के लिए, 125 mm तब acceptable है, अगर हम boom placer यहां pump use कर रहे हैं, तो उसमें 125 है, अगर हम manually डाल रहे हैं, 75-100 mm slump उसका आना चाहिए, जो grain height होता है, उसकी bearing capacity कितनी होता है, तो इसकी bearing capacity of grain height जेनरी 30-35 kg per centimeter square के हिसाब से, उसकी bearing capacity होती है, किसकी? आगला क्या क्या question है, what are the specifications of tamping rod used in cube filling, जो cube filling करते हैं, compressive strength के लिए, जो cube fill किये जाते हैं, आपने देखे ही होंगे, 1500 by 1500 by 1500 के, जहां slendrical shape के, तो उसमें जो tamping rod use की जाती है, उसकी क्या specification है, तो I score 2386 क्या कहता है, 16 mm की वो rod होनी चाहिए, 600 mm वो लंबी होनी चाहिए, तो और round edges आगे से होने चाहिए, जो square यहां rectangle edge नहीं होना चाहिए, गोल होनी चाहिए, और 16 mm की होनी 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 चाहिए, और 600 mm यहां 2 feet लंबी होनी चाहिए, उससे हम proper way से उसको खाज के cube बरते हैं अगला question है, what is the minimum curing period, minimum curing period है, यह मैं पहले बता चुका है, उपर हम यह question पढ़ चुके है, अगला बटा था function of column building, जो column है, उसका क्या function है building में, उसका यह की function है, वो vertical member है, compression member है, उपर से जो load आएगा, वो easily नीचे structural member पे distribute कर देगा, अगर हम column रखे, नीचे plinth भी में, उ properly से नीचे distribute हो जाएगा, मतलब एक member use की है, किसके लिए load distribute करने के लिए हम इसलिए building में provide करते है, what are the uses of guy rounds, पहले समझो guy rounds क्या होते हैं, देखो, आपने समुंदर यहां canal से देखी होगी, आगे मतलब, क्या समझे लो, एक structure बनाया जाता है, एक structure बनाया जाता है, जो soil erosion होत होता है, यहां रोकता है, तो वो होता है, मतलब समुंदर के साथ में भी पानी का flow यह erosion कम करने के लिए, एक three leg, आपने एक देखाओ का guy rounds होते हैं, जहां, लंबे से guy rounds मनाया होते हैं, कि पानी वहां, जादा मिटी भाके ना ले जा सके, अगला question है, what is the initial and final setting time of ideal cement, जो ideal cement है, मतलब एक अच्छा cement है, उसका initial and final setting time कितना है, तो initial के हम बात करें, जो cement use किया है, वो 30 minute होता है, मतलब initial setting time कितना हुआ, 30 minute, और जो machinery के लिए हम use करते हैं, उसका 90 minute हम रखते हैं, मतलब अगर concrete में use किया जा रहा है तो 30 minute उसका initial setting time हो गया, machinery में 90 minute, और जो final setting time हो गया, वो कि कोशन है 35 पोर्शन आप ब्रिक कट अक्रॉस दा बिट था मतलब आगे ब्रिक को खड़ा किया हमने हमारी ब्रिक का साइज क्या होता है 190 बाई 90 बाई 90 जो स्टेंडर साइज है तो उसको खड़ा करके हम काड़ते हैं तो वह बैट हो गया मतलब उसकी विट के इसाफ से ठीक है समझ रहे हो एक ब्रिक लो एक सीधी होगी उसको टेड़ा किया उसको हमने काटा तो वह उसकी विट के हिसाफ से हम काटेंगे तो वह बैट हो जाता है फिर वही कोशन आगया प्रिस्ट्रेसिंग के जो मैं आपको बताने वाला हूँ और डाइंग के साथ मैं बताऊंगा त बहुत हर अता हला है ने ऊटातन अट नटीर को निकल जाता है और सिर इनफर्शमेयर रजंगे प्रिस्छांट काटर उंप्रोब लुकशन मैं होता है दिरिकट बिस्क्ण को अच्छी यह कुछ लगाओ अच्छी ह counter कर दो अगला बटा तो में रिजन फार कंडिक्टिंग पुल आउट टेस्ट फार सोईल नेल्स आपने देखा होगा रोड के साइड पे जब रोड की कटिंग होती है यह होता कहा है हिलीज एरिया में जहां हिल कार दिया जाते हैं बीच में रोड बना दिया था हिल क्या होता है उसको जगड़ दिया जाता है मिट्टी को क्योंकि जितना रोग बॉल डालेंगे उसकी स्पेसिंग डिपेंड करती है कि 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 इसे लूज जा उसमें हम अंदर गुसाते जाएंगे नेल्स तो वह ताइट हो जाएज़े एक जमसे बॉइड्स खत्म हो जाएंगे तो वह गि ग्राउटिंग किया उसने वह पकड़ के रखे है रागबोल्ट की मतलब जब बाद में कोई फ्यूचर में लोड आया तो वह एकदम से निकल जाएंगे और पूरा कॉलाप्स हो जाएगा तो उस उस परपस के लिए पूलाउट टेस्ट किया जाता है सोल नेल्स पे अगिल क्वाल्टी हमारी फ्यूचर में क्वाल्टी ऐसी रही है या पास्ट में ऐसी रही है तो क्वाल्टी कंट्रोल क्या हो गया जब आपका काम स्टार्ट हो गया आप देख रहे हो प्रोपर पेसे क्वाल्टी हो रही है कॉंक्रीट डाला जा रहा है प्रोपर ग्रेड के साथ 30 35 40 तो M5 का क्या होता है 1 ratio 5 ratio 10 1 क्या हो गया cement 5 हो गया sand 10 हो गया agreed वैसे M7.5 की 1 ratio 4 ratio 8 M10 की 1 ratio 3 ratio 6 M15 की 1 ratio 2 ratio 4 M20 की 1 ratio 1.5 वीडियो पाउस करके आप इसको note भी कर सकते हो और M30 35 40 यह क्या हो गया design mix हो गया जैसे मैंने परसो वीडियो डाली थी nominal mix और design mix में तो same चीज है तो कि जो हम 25 तक क्या लेते है nominal mix लेते हैं उसके बाद हमें design करना पड़ता है अपनी concrete को economical और perfect उसकी strength के साथ बनाने के लिए और nominal mix जो है M25 तक आपको IS code में भी मिल जाते हैं अगले question है the length of each fish plate यह देखो यह railway के question है यह इसी video की end में मैं आपको provide करने वाला हूँ क्यूंकि यह आपको बिना diagram के समझनी आएगा बिना diagram मलब बिना pick के तो यह इस video के end में मैं add कर दूंगा यह video जो भी railway के question होंगे 10-15 question है 1500 question में तो ऐसे बताता जाओंगा लेकिन लास्ट में फिर से आप देखना वीडियो pick के साथ आपको अच्छे से समझाएगा तो length of each fish plate कितनी हुईती है fish plate हम use क्यूं करते हैं दोनों rails को जोडने के लिए तो 400.2 mm की fish plate होती है मतलब दो rail एक rail हमारी 12 मिटर को होती है उसको continue रखा होता है rail को rail क्या समझ रहे हो जो जिस पे पटरी जिस पे train चलने वाली है वो होती है rail तो 12 मिटर की रेल आती है दोनों को जोडने के लिए fish plate यूज़ गी आती है दोनों तरह मतलब फिश प्लेटे लगाई आती है बीच में rail को जोड़ दिया जाता है ये वीडियो लास्ट में मैं आड करने वाला हूँ पिक के साथ आप देखना तो चलो रेल बे के question में शोड़ता जाता हूँ क्यों ये मैं जो लास्ट में वीडियो आड करूंगा rail बे के question की पिक के साथ बताने वाला हूँ तो अभी हम रेल बे के छोड़ देते हैं वो लास्ट वीडियो के end में आपको जो cement होता है वो hardened जा मतलब अपना setting हो लेता है तो उसमें कोई volume में कोई changes तो नहीं आ रही तो वो उस चीज को हम क्या बोलते हैं soundness आप cement ठीक है अगली क्या चीज है creeping of rail can be checked by using anchors ये last में आपको देखेगा एक question फिर से rigging क्यों हो गया rigging काफी चीज़े cranes में भी होता है ऐसे रसी को खींचना उसको ये rigor जो rigor काम करते हैं rigging क्या होते है जब हम ship यह कुछ चलाते हैं तो road को direction देने के लिए क्या करते हैं मतलब ropes होती है उनको खींच के बांधते हैं तो उस काम को कौन करता है rigor और उस process को rigging बो क्या होते हैं पूरे मतलब high mass concrete यूज़ कियाता है तो वो किसके बने होते हैं पहले वेले जो gravity dams वो mitigated बने हैं लेकिन अभी क्या है gravity dams किसे concrete और heavy reinforcement से बनाए जाते हैं okay how made you decide to become a civil engineer कैसे आपको idea या civil engineer बने गए हैं सोचा आपने तो इसका answer आप खुद से जह सकते हो कि क्या मतलब आपको क्या था क्यूं सोचा आपने civil engineer बना मतलब एक अच्छा answer आप देख सकते हो जैसे आपने आपको पुछो आपने क्या क्या डिसाइड गी है civil engineer बनना तो व जै मतलब बताओ कि मेरा passion था मैं चाहता था कि मैं building के बारे में पढ़ूं कैसे बनती है और फिर future में वो उन पे काम करूं तो यह ऐसा कुछ answer आप दे सकते हो अगला question बटे दा purpose of the gap in road on the bridge मतलब आपने bridge देखे होंगे उनमें beach beach में प्लेटों में मतलब लोहे की plate होती है और बीच में gap होता है मतलब 30-40 mm gap थोड़ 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 ताइम बाद होता है अगर आपने देखा नहीं है जब गाड़ी आपकी bridge पे चलती है तो आवाज आती है ठक ठक मतलब थोड़ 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 थेर बाद थक ठक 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 एसे रखा जाता है वो gap इसलिए रखा जाता है कि future में temperature changes होते हैं ठंडी यहां गर्मी आती है तो expansion और contraction होती है concrete में तो अगर हम उसमें gap नहीं रखेंगे तो bridge में reacts create हो जाएंगे तो इसलिए gap रखा होता है कि जब भी concrete को सुकरना जहां expand होना होता है तो वो अपनी मर्जी से हो सकते है क्योंकि उसमें हमने पहले से ही expansion और contraction joint दे रखेंगे अगला question फिर railway पर है यह last में आपको देखेगा काफी अच्छे question है मैं हमने diagram के साथ बनाए है जरूर complete video देखना ठीक है अगला question है what are the movement of inertia and importance in civil engineering? movement of inertia क्या है अगर इसको समझाएं हम तो एक आपने structural member देखेंगे I section, C section तो उसमें इसका काफी जोगदान है काफी role है civil engineering में मतलब एक geometrical property है जो use की जाती है किसके लिए calculate करने के लिए कि bending को कितना resistant मिल रहा है यह buckling को मतलब एक चेक करने के लिए कि जो कितना resistant structure कितना resistant provide कर रहा है किसी structure को bending यह buckling के लिए अगला question है फिर जो railway का question है 56 57 क्या है question what are the various tests for checking brick quality अगर brick की quality आपको check करनी है क्या test होते है उसके लिए तो हम absorption test कर सकते हैं इसके लिए मैंने एक practical video बनाई है आप जाके देख सकते हो playlist का क्या नाम है जो भी test है वो playlist का नाम है construction size test कुछ ऐसे करके playlist है उसमें सब दी है absorption test क्या होते हैं hardness test क्या है shape और size से हम check कर सकते हैं हम absorption test में क्या करते हैं एक brick लेते हैं उसको 24 गंटे के लिए पाणी में डुबा के रखते हैं और देखते हैं उसका कितना volume मतलब weight हमने लिए था 300 gram तो 300 gram से 15 से 20% अगर उसका weight बड़ा है तो acceptable है अगर उससे ज़्यादा brick है क्योंकि अगर 20 से उपर हो जाएगा 22.5 तो second glass हो गई और 25 से उपर 25 हो जाएगा वो हो गई third glass brick और इसकी crushing strength कितनी होने चाहिए minimum 10 Nm minimum होने चाहिए और first class brick 7.59 होती है ठीक है यह हो गया अगला question 58 feet से railway पे है next question is explain but is critical path method CPM क्या है देखो इसमें क्या होता है symbolic diagram बनाए जाती है जिसमें पूरे जो हमारा construction के steps होते हैं उसमें involved होते हैं कि क्या क्या काम होने वाला है कब काम होने वाला है तो एक critical path मनाए जाता है किससे symbolic drawing बना से हो हम CPM बोलते हैं अगला question है how do you determine specific gravity of cement जैसे मैंने परसू video डाली थी जिसमें design mix में हम specific gravity चेक करते हैं हर material की फिर उसका design किया जाता है लेकिन काफी tough होता है जो cement होता है उसके अगर हमें specific gravity बतानी है वो क्यूंकि वो powder farm है उसको hard होता है कि निकाल पाए हम उसकी proper specific gravity अगला जो question है वो railway का question है फिर से अगला जो question है वो railway का है next question भी 67 भी 69 भी 70 70 तक यह है यह आपको कहां मिलेंगे last की video जब यह video end होगी उसके end में add गरने वाला हूं पिक्स के साथ समझाऊंगा तो आपको easy समझाएगा इसलिए मैं अभी छोड़ रहा हूं बाद में आपको आएगा अगर अगला question है 71 but are the steps involved in building construction building construction में क्या क्या steps involved होते हैं पहला है concreting होती है, masonry work होता है, plasting work, flooring work, foam work, steel cutting and bending यह सब चीज़ें आपने कहां भी देखी है वो देखी है आपने हमारी videos में काफी videos में इस पर डाल चुका हूं अगला question है 72, how do you measure volume of concrete तो कैसे हम करते हैं किसी भी structure की किसी भी हम क्या करने होते है length चाहिए होते है width चाहिए और thickness चाहिए होती है अगर हम किसी एक box की निकाले abonometer उसकी length है, abonometer height abonometer उसकी depth है तो वो क्या हो गया 1mq volume of concrete हो गया तो why we concrete cover is provided to reinforcement concrete का cover क्यूं provide करते हैं reinforcement को कि जो हमारा सरीया है उसको मतलब crozen ना लगे कहीं से voids नहीं रहे जाए इसलिए क्या करते हैं हम concrete cover use करते हैं हम column की बात करें तो minimum हमे 40 हम cover provide करते हैं और slab में 25 हम cover provide करते हैं 20 हम 30-40 हम provide करते हैं तो it depend होता है design पे अगर how to do check level on construction side किसकी help से हम side पे जो level check करते हैं separate level जो पानी की pipe होती है जहां separate level हो गया मतलब एक scale जासाता है जिसमें पूरा liquid fill किया आता है आपको उसको incline करो सीधा करो तो उससे check कर सकते हो dumpy level से कर सकते हो जहां water level pipe से भी आप check कर सकते हो तो जो dumpy level use किया जाता है उसकी accuracy या minimum rating कितनी हम ले सकते हैं 5 mm accurate rating होती है minimum कितनी होती है 5 mm उसकी हम ले सकते है dumpy level से how do you calculate the weight of 12 mm long and 10 mm diasteel तो 12 meter का लंबा सरी है और उसका डाय कितना है 10 mm तो उसका weight कैसे निकालेंगे जो जैसे मैंने कल formula आपको बताया था d square divided by 162 तो वह उस formula से निकाल सकते हैं जहां हम निकाल सकते है unit weight 10 mm बार का अगर 1 meter की length है उसका unit weight कितना होता है .60 kg per meter उसको multiply कर देंगे जितना लंबा बार होगा तो यहां कितना है 12 meter लंबा है तो .60 into 12 करेंगे तो हमारा आ गया 10 mm का बार अगर 12 meter लंबा है तो उसके 7.2 kg weight होगा अगला question सेम जैसे मैंने बताया कुण सी question यूज़ की जाती है अगर आपको manually weight करना है मतलब calculate कर सकतो theoretical तो वह होता है d square divided by 162 d क्या होगा डाय आप बार 10 into 10 divided by 162.2 करेंगे तो हमें मिल जाएगा उसका बार का weight कितना है अगला क्या है what is the size of concrete cube जो हम concrete cube चूज़ करते है compressive strength test करने के लिए उसका size कितना होता है 15 cm by 15 cm by 15 cm का अगला question है but do you do if any concrete cube fail in 20 days compressive strength test अगर जो concrete cube fail हो जाए 28 दिन के बाद हम क्या 2 type की test करते है एक हमारा होता है एक होता है हमारा 7 दिन पे दूसरा होता है 28 दिन पे जो 28 दिन का compressive strength test अगर fail हो जाए तो क्या करते है, core gutter test करते है यह report हम बेज देते है high authorities को core gutter के बाद फिर हमारे काफी test होते है rebound भी check किया जाता है, ultrasonic test किया जाता है तो उससे पता लगा जाता है कि सची में concrete उस अपनी जो design strength है वो नहीं पा पाया अगर नहीं पाया है फिर उसको तोड़ दिया जाता है नया structure बनाया जाता है अगला question यह बटीजा mixed ratio of our m20 grade of concrete क्या होती है 1, 1.5 ratio 3 यह पुछी जाती है interviews में अगला question है what is the unit weight of bar mm steel bar हम निकाल भी सकते हैं कैसे 162 नहीं d square divided by 162 और ऐसे कोई पुछे तो कितना होता है 0.89 kg per meter के इसाब से और अगला question है but is floating slab foundation floating slab foundation क्या होती है एक hollow mat होता है मतलब simple foundation होती है मतलब एक flat slab डाल दी जाती है पूरे मतलब एक grade slab हम जिसे बोलते हैं वह हैवी reinforcement के साथ उसे हम बोलते है floating slab foundation तो density अप steel कितनी होती है 7850 kg per m3 ठीक है अगला question है इन फी 415 steel के 415 के इंडिकेट करता है tensile strength उस steel की तो height of low curve low curve होती है कब हम आपने देखी होगी ऐसे industries area में भी एक चोटी सी ऐसे दीवार यसी चड़ी होती है जहां road के side पे देखा हुगा कर्वाल कर्वाल हम जिसने बोलते हैं तो low curve की height कितनी minimum कितनी होती है 100 mm उसकी होती है अगर अगला question है what is the volume of 50 kg bag up cement cement का 50 kg bag up उसका volume कितना होता है 0.3035 m3 इसको आप कैसे और भी निकाल सकते हो जैसे मैंने बताया हमारा एक formula होता है volume जो density का formula जिसमें मैं वीडियो पहले वी ला चुका हूँ काफी important formula है वो formula से हम इसको निकाल सकते हैं आप playlist में जाके वो video देख सकते हो आगला question है function of grout inside tendern ducts मैंने जैसे बताया था grouting क्या होती है तो क्या function होता है grout का कि जो अंदर gap बचा होता है जहां tenderns डाली होती है तो वहां हम grout कर देते हैं जो tenderns हो वो crozen नहीं लगे उनकी ultimate capacity आजाए पकड़ एक पूरा structure member को fill up करने के लिए हम grout use करते हैं अगला जो question है जो residential building होती है तो every value of stair मतलब जो stair cd बना जाती है उसकी width minimum कितनी रख सकते है 900 mm यह हम उसको बोल सकते है die in 3 feet hour रख लो कोई दिक्कत नहीं है अगला function of share key in design of retaining wall share key का function क्या है mainly आपने column बे भी देखा होगा share key हम बनाते है इस पर 2-3 वीडियो है आप देखना share key मनाते है घड़े घड़े मनाते है कि मतलब क्या होता है अगर oriental stress यह force लगे तो वह चीज पलट नहीं जाए जहां वह गिर नहीं जाए एक मतलब उसको anchorage मिली रहे तो वह function है share ball का और अगर retaining ball में आपने एक photo यह करते हैं 40 degrees जादा provide करेंगे तो कोई उसमें चड़ में नहीं पाएगा गिरने के chances काफी जादा हो जाते हैं अगला question 91 वाला हम उपर कर चुके हैं अगला question है minimum diameter of steel in column जो column में हम minimum diameter of steel use कर सकते हैं वो कितना है 12 mm लेकिन एक question मेरे को पूछा गया कि सर आपने कहा 12 mm वो शेर वाल होती है जहां 10 mm का सर्या भी यूज़ किया जाता है बाकी column में 12 mm का सर्या acceptable होता है अगला question of what are the disadvantages of curing by ponding and polishing sheet अगर हम ponding और polishing से curing करते हैं तो उसमें क्या disadvantages है ponding से करेंगे क्या होता है temperature जहनजी से पानी evaporate हो जाता है काफी ज़ादा पानी लगता है अगर आपने fill up करके रखा है थोड़ी थोड़ी जेर बाद लेवर चाहिए पानी बरती रहेगी फिर बरती रहेगी तो पानी गरम heat भी ज़ादा हो जाता है polythene sheet से क्या होता है polythene sheet डाली होगी तो उसमें proper से हवावनी कुछ जाती है concrete के अंदर और वो उड़ने का डर रहता है polythene sheets का इसलिए हम दोनों avoid करते है अगला standard size of brick कितनी होते है 19 cm by 9 cm by 9 cm अगला question है what is unit weight of RCC unit weight कितना होता है RCC का 2500 kg per M3 PCC का कितना होता है 2400 kg per M3 अगला question किया है हम जो क्या prevalent face करनी बड़ती है country river balcony में अगर उनकी length 2-3 meter है तो काफी चीज़े देखी जाती है एक तो उसको design करना मुश्किल हो जाता है एक उसमें जो deflection है वो काफी जादा दिखती है failure order के chances काफी जादा होते है तो अगर वो limited है 2-3 feet यहां 1 meter है तो इतनी जादे issues में देखने को नहीं मिलते अगला one acre कितने square feet होता है 4-3-5-6-0 square feet वो होता है universal testing machine जो हम compressive strength यहां उसको test करने के लिए यूज़ करते है but do you understand why segregation segregation क्या हो गया जिसमें क्या होता है aggregate sand cement मतलब अलग अलग हो जाता है मतलब एक mixture जो होता है concrete रहे होता है वो proper नहीं होता है वो सब चीज़ें अलग लग योथा aggregate अलग पानी अलग sand अलग cement अलग तो वो और सात में क्या था bleeding क्या होता है जिसमें क्या होता है the water was in the water कम होती जाती है दिन पर दिन तो what is the IS code for plain and reinforcement concrete अगर plain or reinforcement concrete है उसके लिए कौन सा IS code है IS code 456 यह आपको कहां मिलेगा हमारी website civilsidebusiness.com पे जाओ वहाँ पे आपको सब फ्री के concrete के, steel के, soil के सब फ्री IS code मिल जाएंगे 1 square meter कितने square feet होता है 10.76 square feet होता है what are the standard American code for steel and concrete cones है ACI or AISC but is the code for अगर general construction of steel की करनी हो IS80 यह सब आपको हमारी website पे मिल जाएंगे but is unit weight of 25 mm steel bar कितना होता है 3.85 kg per meter 1 hectare कितने hectare होता है 2.47 hectare होता है 1 gallon कितने liter होता है 3.78 अगर which type of cement is used in construction massive dense structure low heat cement हम use करते है अगर massive dense structure है low heat करेंगे अगर high heat करेंगे यह simple use करेंगे तो उसमें काफी बड़े-बड़े cracks create हो जाएं 1 kilo newton कितने kg होता है 1.1.97 kg होता है for steel structure what is permissible vertical deflection कितनी होता है span divide by 325 से हम निकाल सकते है अगर जो steel structure है उसकी permissible vertical deflection कितनी हो सकती है कितना deflect हो सकता है अगर वो vertical member है 1.10 कितने के लोगे होता है 1000 kg के अगर जो maximum free fall होता है concrete को कितने दूर से फैंक होगे आप तो वो acceptable होता है but is minimum reinforcement in beam minimum reinforcement कितनी हम beam में provide करते है उसका formula है AST B into D equal to 0.85 into FI यह इस पे मैंने दो वीडियो बनाई है आप देखो पूरा अच्छा से explain किया है कि आपको reinforce में minimum reinforcement किनी provide करनी है और maximum कितनी करनी होती है beam में वो कैसे निकालते है 0.40 into B into D B into D किया यह इस पे पूरी वीडियो बनाई है उसकी width और उसकी depth हम लेते है अगला question है what is the minimum reinforcement in slab वो कैसे निकालते है 0.12% into gross area जो भी slab का gross area होगा उसको कितने से multiply कर देंगे 0.12% से अगला क्या है what is the minimum reinforcement in column कितने है जो भी उसका area होगा उसका 0.88% अगर minimum bar in circular column should be minimum कम से कम कितने बार आपको डालने होते है circular column में 6 और rectangle square में 4 ठीक है but is the full form of ACC, ACC block use करते हैं उसकी full form क्या होती है वो है आपकी auto collective aerated concrete अगला question what is the full form of NTT non destructive test what is the full form of JCB, Joseph, Krill, Bamford इनका नाम थे अगला beach test is conducted to determine the bearing capacity of soil अगर soil की bearing capacity हमें जाननी हो तो उसको कौन सा test किये जाता है plate load test के हम उसके लिए conduct करते है ring and ball test is conducted on which construction material bitumen पे हम चेक करते हैं जिसका grade check करने के लिए ठीक है अगला but is the section far bending considered at the face of column but is the maximum number of steps in flight flight में maximum number of column कितने हम steps दे सकते हैं बारा-बारां के बाद आपको landing provide करनी पड़ती है but is the various limits states of strength flexure, compression, share and torsion ये 4 होती है minimum hook length as bar is code 75 mm जहां उसको हम 9 to 10 d आपको provide करनी करनी पड़ती है but is the extra length in bent up bars उसको कैसे निकालते है 0.45 into d ये मैंने जैसे कहा starting में 1500 question का 1500 question आपको explained video मिलेंगी हमारे channel पे but is the least count out dumpy level हमने उपर भी देखा कितना 5 mm होता है full farm के होती है GL की ये आपको drawing पे देखने को मिलेंगी काफी ज़यदा existing ground level फिर अगला question क्या है first class brick जो होती है वो कितने 20% से ज्यादा पानी उसको absorb नहीं करना होता है 20% से ज्यादा कर दिया 22.5 पहुँच गया तब वो होगी हमारी second class 3rd class brick जैसे पहले बताए है जो column में minimum bar कितने होने चाहिए चार उसमें होने चाहिए अगला question है what are the various losses in pre-stressing कौन-कौन सा losses होता है pre-stressing हम करते हैं elastic deformation of concrete shrinkage of concrete creep of concrete relaxation of stress and steel इसलिए हम तीन टाइप की reinforcement उसमें provide करते हैं कौन सी spelling और यह हम तीन उसमें provide करते हैं और bursting because जो because apparatus है किसलिए यूज़ करते हैं consistency test करने के लिए leach-ataly apparatus किसलिए यूज़ करते हैं soundness test करने के लिए जैसे मैंने उपर soundness के आपके बताया अगर एक cubic meter में कितनी बिक्स होती हैं 500 नग बिक्स में होती है जो portland cement होता है normal consistency कितनी होती है इसकी 25% जो expansion in portland cement is tested by किस expansion जो होती है portland cement उसको किसे हम test करते हैं soundness test है shear center in steel column कितना होता है it is point or axis which load acts strut क्या होती है incline कोई भी हम provide करते हैं जैसे strut हम mainly provide करते हैं जब deep execution करते हैं उपर से मिटी नहीं कर जाए इसलिए हम struts provide करते हैं बाकि incline कोई भी support हम बल्ली भी provide करेंगा उसे भी हम strut up होलते हैं अगला question है ऐसे हम इस दर क्या है strut is a compression member अगला question है what is modular ratio modularization क्या होती है modulus of elasticity to the modulus of elasticity of concrete steel की modulus of elasticity होती है उसको divide करते हैं bearing piles bearing piles क्या होती है जो load को hard starter पे transfer करती है इसलिए हम bearing piles use करते हैं friction piles क्या हो गई friction piles transfer the load by friction between the surface of pile and soil soil मतलब जो उसका surface होता pile का और soil का उसमें transfer करते हैं उसे हम friction piles बोलते है according to ice code full strength of concrete is achieved of full strength तो नहीं बोल सकते लेकिन 97% हम बोल सकते हैं 28 days बाद हो गई होती है एक back के volume कितना होता है 0.035mq and minimum grade of concrete use for RCC क्या होता है M20 and slenderness ratio जो limit होती है कॉलम की अगर 12 से कम आए less than 12 तो वो short column होता है more than 12 है तो वो long column होता है initial final setting नहीं बता चुका हूँ less than 30 minute और final हो गया हमारा 600 minute ली चैटले अपरेटेक्स के लिए soundness के लिए यह question हो गए हमारे 1300 अभी आपके कॉन से बचे railway के वो अभी मैं आभी आप वीडियो को continue रखो उसमें आपको railway के question जो 10-12 question थे वो picks के साथ समझाऊंगा वो आपको अच्छे समझाए जाएंगे ठीक है स्टार्ट करतें अभी वो हम जो length of each fish plate जो fish plate use की जाती है जो rails दो होती है मतलब समझ रहे हो rail rail को जोंगने के लिए जोइंट बनाने के लिए एक fish plate you use की जाती है सामने आप fish plate देख रहे हो जिसमें bolt लगे हुए उसकी length कितनी होती है उसकी length होती है 457.2 mm ठीक है हमेशा याद रखने है इंटर्व्यों में पुशा जाता है कि बाकी ऐसे तो काफी type की fish plate आती है लेकिन उसकी length कितनी होती है तो double head rail होती है जो उसमें हम rail chair use करते है मतलब उपर भी head होता है नीचे भी head एक flat head होती है वो आगे दिखाता हूं में तो उसको rest करने के लिए उसको अच्छे से fix करने के लिए तो हम rail chair करते है अगर double head rail हम use कर रहे है जो आप सामने pick में देख रहे हो जैसे सामने आपको दिख रहे flat footed rail और bearing blade नीचे तो उसके लिए हम क्या करते है bearing blade use करते है यह important question है यह interview में पूछा जा सकता है कि flat footed rail होती है उसको हम कैसे fix करते है slipper पे जो bearing blade है उस पे किस लिए use आती है कौन सी rail हमें उस पे बिठानी होती है flat footed rail होती है जो उसमें हम bearing plate करते हैं fix के लिए तो इसका answer आपको देना है distribute the pressure over wider area मतलब जो flat footed rail का आएगा वो जो bearing plate होगी वो easily distribute कर देगी जो भी उस पे load आएगा वो जो नीचे slipper लगा होगो उस पे easily distribute कर देगी इसलिए हम क्या करते है जो bearing plate है वो हम use करते हैं किसके नीचे flat footed rail पे एक important question था आपको interview में अगर आप railway में भी जाते हो railway के interviews होते हैं जहां आपको कोई काम मिल रहा है railway में तो यह question आपको face करने बढ़ेंगे इसलिए आपको यह pics के साथ अगला question जो है the creeping of rail can be checked while using कि जो creeping होती है rail की उसको हम कैसे check करते है क्या उसके लिए instrument use करते है तो मैं आपको दिखाता हूँ तो सामने आप anchor देख रहे हो anchor की help से पता चलता है कि उसमें कितनी creep है मतलब movement होती है rail की जब उपर train चलेगी तो जो नीचे rails लगी होती है उसको check करते है कि ज़्यादा करीब तो नहीं होगी है मतलब 100 mm तक कुछ limit होती है 130 mm तक शायद तो लेकिन इससे हम anchor से पता जल जाता है उसका गिसाब आप सामने देख रहे हो तो उससे idea हो जाता है कि कितनी हुई है अगला question है on Indian railway minimum formation built in embankment for single line of broad gauge तो वो कितनी होती है 6.1 meter आपने देखा होगा जो aggregate डाला होता है वो कितना वाइड होता है कोई भी एक अगर उसमें से railway line जाने वाली है ठीक है broad gauge तो उसमें कितना 6.1 meter बनाती है जैसे आप देखोगा अगला question है the device used for changing the direction of engine is called turn table सामने आप turn table देख रहे है उसकी pick दिखरी होगा क्या होता है पहले पहले अभी इंडिया में तो शाहिद एक दो जगह यह पे कि जो direction change करते हैं अगर engine की direction चेंज करनी हो एक ही जगह से तो turn table यूज करते हैं इस पर जब engine खड़ा होगा तो यह गूमता है मतलब table की तरह गूमेगा उसका face change हो जाता है engine का तो इसको basically use किया जाता है जब भी engine का जो locomotive होता है उसको change करने के लिए हम क्या करते हैं? अगला question है the device you provided to prevent the vehicle from moving behind the end of rail terminal is called buffer stop यह आप लोगों ने काफी जगह देखा भी होगा लेकिन आपको पता नहीं है कि इसे बोलते के हैं और आपको idea तो लग दिया होगा कि buffer stop क्या होता है देखो आप सबने देखा होगा कि end में एक stopper सा लगा होता है आप सामने पिक देख रहे हो यह चीज एंड में लगाई होती है कि अगर by chance emergency में यह train इसको buffer stop से रुक जाए यह basically हर जहां टर्म में जो rail का end होता है वहां लगाया जाता है जहां कोई stoppage हो कहीं मतलब पटरी खतम हो रही है वहां पे यह basically buffer stop लगाया जाता है तो अगला जो question है 9th number का question वह है the distance between the running edge of the stock rail and switch rail and switch heel is called heel clearance सामने आप देख रहे हो यह heel clearance होता है यह heel block होता है जो सामने आप देख रहे हैं जहां से पटरियां side हो रही है इसको मैं पिक के माधियम से आपको अच्छे से समझाता हूं देखो जहां दो rail है मतलब एक जहासे आपने प्रणी पिक में देखा एक पटरी मरा rail सीधी जा रही है दूसरी तरफ से उसमें मोड आ रहा है मतलब दूसरी पटरी एक में से दो निकल रही है तो वैसे आप section देखो एक rail होगी एक दूसरी इदर होगी तो जो last rail से लेके उसके अंदर की hill मतलब उपर उपर आपको यहां दिख रहा होगा जहां अरो मारा हुआ है hill clearance मतलब भार की rail से अंदर की तरफ जो भी distance होता है उससे हम क्या बोलते है hill clearance अब ऐसी अगला question क्या है the distance between the adjacent face of the stock rail and the check rail is called क्या होता है वो flange way clearance flange way clearance आपको कहां दिख रहा है पहले तो सबसे पहले इदर left side में देखो flange wheel दिख रहा है आपको wheel दिख गया उसके नीचे है flange depth फिर हमारी stock rail तो उसी के उसमें क्या होता है जैसे हमारा था बाहर से अंदर heel clearance इसमें क्या है अंदर अंदर जो होता है वो होता है flange way clearance मतलब दोनों में difference किया है जो हमारी heel clearance है वो होता है बाहर का face left side से face से लेके जो अंदर की rail होगी उसके left तक वो हो गया हमारा heel clearance फिर आता है flange way clearance वो होता है अंदर से अंदर का distance वो होता है हमारा flange way clearance इसमें और काफी चीज़ें आपको clear हो रही होंगी fish plate कहां पे है bolt उपर उसके लगा उसके उपर nut लगा है फिर टंग rail क्या होती है वो वहां दिखाई गई है heel block दिखाया गया है सब चीज़ें इस पिक से clear हो रही होंगी एक अच्छी पिक है यह आप कर लो बाकी आपको इसमें क्या है भी question और भी ज्यादा है बीस पचीस question है railway engineering interview questions है जो आपको यह क्या है interview में नहीं SSC क्या कोई भी exam होता है junior engineer का exam होता है जो छोटे exam रसाते हैं उनमें यह questions देखे जाते हैं आप इनको interview questions भी ले सकते हो और आपको ऐसे भी यह काम है